Fistula test, fistula test का बेसिस क्या है? इसका बेसिस ये है कि जब हम प्रेशर चेंज करते हैं एक्सटर्नल कैनाल में, एक्सटर्नल ऑडिटरी कैनाल में यदि प्रेशर चेंज करते हैं तो वो प्रेशर ट्रांसमिट हो जाता है लेब्रिंथ में और वो लेब्रिंथ को स्टिमुलेट कर देगा और लेब्रिंथ के स्टिमुलेशन से निस्टेगमस और वर्टिगो होते हैं। ये fistula test का बेसिस है। तो हम प्रेशर कैसे चेंज करते हैं एक्सटर्नल ऑडिटरी कैनाल में? हम इंटरमीडिएट प्रेशर चेंज करते हैं ट्रेगस को प्रेस करके या फिर सिगल्स स्पेकुलम की मदद से। लेकिन आ, क्या नॉर्मल पर्सन में अगर हम ट्रेगस को दबाएंगे या प्रेस करेंगे तो क्या निस्टेगमस और वर्टिगो होता है? नहीं होता है। मतलब नॉर्मल पर्सन में ये टेस्ट जो होता है वो नेगेटिव आता है। क्या आता है? नेगेटिव आता है, क्योंकि जो प्रेशर चेंज करते हैं एक्सटर्नल ऑडिटरी कैनाल में वो ट्रांसमिट नहीं होता है लेब्रिंथ में। तो fistula test क्या है? नेगेटिव है नॉर्मल पर्सन में। लेकिन ये पॉजिटिव होगा जब फिस्टुला रहेगा। फिस्टुला रहेगा तो ये टेस्ट पॉजिटिव रहेगा। तो फिस्टुला रहेगा तो जो प्रेशर चेंज करेंगे वो प्रेशर फिस्टुला की मदद से ट्रांसमिट होगा लेब्रिंथ में और निस्टेगमस और वर्टिगो करेगा। तो ये किस केस में पॉजिटिव होगा? जैसे कि यदि इरोजन हो गया है किसका? हॉरिजॉन्टल सेमी सर्कुलर कैनाल का, किसकी वजह से? कोलेस्टेटोमा की वजह से। या फिर हमने सर्जिकल विंडो क्रिएट करी है कहाँ? हॉरिजॉन्टल कैनाल में, हॉरिजॉन्टल सेमी सर्कुलर कैनाल में। इस ऑपरेशन का नाम क्या है? फेनिस्ट्रेशन ऑपरेशन, जो कि एक टाइप फाइव टिम्पेनोप्लास्टी है। उसके अलावा हमने अबनॉर्मल ओपनिंग हो सकती है ओवल विंडो में या फिर राउंड विंडो का रप्चर हो सकता है, तो उस केस में फिस्टुला है तो fistula test positive है। अच्छा, जो fistula test है वो फॉल्स नेगेटिव हमें कहाँ मिलता है? फॉल्स नेगेटिव का मतलब है कि यहाँ फिस्टुला है लेकिन फिर भी ये टेस्ट नेगेटिव आता है, वो अपने को मिलता है लेब्रिंथाइन फिस्टुला में, कोलेस्टेटोमा में। जबकि ये फॉल्स पॉजिटिव मतलब फिस्टुला नहीं है फिर भी ये लेब्रिंथ में ट्रांसमिट होगा प्रेशर, वो हमें कहाँ मिलेगा? दो केस में मिलता है। कहाँ? कंजेनाइटल सिफिलिस में। कंजेनाइटल सिफिलिस में क्या होता है, जो स्टेपीज की फुट प्लेट होती है वो हाइपर मोबाइल होती है, तो हल्का सा ही प्रेशर चेंज करने पे ज़्यादा उसका मूवमेंट होता है तो प्रेशर ट्रांसमिट होता है। और दूसरा केस होता है मीनियर्स डिसीज, तो यहाँ फॉल्स पॉजिटिव आता है fistula test. तो यह हमने कंप्लीट करा fistula test. Thank you.